हेलो स्टूडेंट्स स्टूडेंट्स आज इस वीडियो में जो है हम काफ़ी कुछ पे चर्चा करने जा रहे हैं और जी हाँ सब जो है वो SSC CHSL से रिलेटेड है। काफ़ी सारे क्वेश्चंस हमें आ रहे थे, पूछे जा रहे थे कि सर ये जो है सी एच एस एल इसका Updated Salary जो है 2020 में वो क्या होने वाला है, जो अलग अलग जॉब प्रोफाइल्स हैं उनके हिसाब से हमें क्या क्या सैलरी मिलेगी, जो अलाउंस मिलते हैं उनमें कोई बदलाव आएगा या नहीं, या फिर जो कुछ हमें अलग से सिक्योरिटी अलाउंस मिलती थी उनका क्या सीन है, तो वो सब हम यहाँ पे इस वीडियो में आज हम आपके सामने लेके आए हैं, उस सब बारे में हम बात करेंगे। और हम इस पर भी बात करेंगे, ये जो बहुत लोग बोल रहे हैं कि कोरोना के कारण इस पे क्या असर पड़ सकता है, SSC CHSL पे, इन जॉब प्रोफाइल्स की सैलरी पे क्या असर पड़ सकता है, उस बारे में भी हम बात करेंगे। क्या सैलरी उससे कम होगी या फिर जो कुछ अलाउंस मिलते थे एक्स्ट्रा क्या वो अब नहीं मिलेंगे। तो इन सब क्वेश्चंस का हम जवाब लेके यहाँ पे आए हैं और ये क्वेश्चंस जो है आप ही में से बहुत लोगों ने, स्टूडेंट्स ने हमसे पूछा है, तो ये काफ़ी ज़रूरी हो जाता है कि इस समय हम आपका ये जो जितने डाउट्स हैं उनको दूर करें। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा। वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा, सारी जानकारी आपको मिलेगी। हम आपको जॉब प्रोफाइल्स के बारे में बताएंगे, थोड़ी-थोड़ी जानकारी, जो सैलरी आपको मिलेगी वो तो हम बताएंगे ही, और साथ में जो भी आपको अलाउंस होते हैं, किस तरह के कौन से अलाउंस होते हैं, उनमें क्या-क्या मिलेगा, ये सब कुछ हम आपको बताएंगे। तो वीडियो अंत तक देखिएगा, जुड़े रहिए हमारे साथ। चलिए वीडियो शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। मेरा नाम है सौरभ और आप देख रहे हैं competitionchutkime, अब सब कुछ चुटकी में। तो स्टूडेंट्स, सैलरी और जॉब प्रोफाइल्स पे जाने से पहले सबसे पहले तो मैं इस बारे में बात कर लूँ कि बहुत सारे लोग मुझसे ये पूछ रहे थे कि सर क्या कोरोना के कारण इस पे कोई असर होने वाला है, क्या हमें कुछ अलाउंस जैसे होम रेंट अलाउंस होता है, सिक्योरिटी अलाउंस होता है, क्या वो सब हमें नहीं मिलेंगे अब, क्या हमारी सैलरी जो है उसमें कुछ डाउन किया जाएगा, क्या उसमें जो है वो हमें कमी की जाएगी। तो मैं इन सब का जवाब आपको दूंगा सबसे पहले। तो देखिए, मैं आपको सब हमेशा से ये कहता आया हूँ स्टूडेंट्स कि अभी कोरोना का समय चल रहा है और अभी जो है अफवाहों की भरमार लगी पड़ी है। सभी जगह से आप कुछ कहीं से कुछ और सुनेंगे, कहीं से कुछ और सुनेंगे। और मैंने बहुत सारे यूट्यूब चैनल्स पे भी देखा है, मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा, लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे गलत जानकारी पहुँचा रहे हैं अपने व्यूज़ के लिए कि कोरोना के कारण ये होगा वो होगा। मैं आपको बता दूं कि इस पे कोरोना का कोई असर अभी तक नहीं पड़ने वाला है और अगर ऐसा कुछ होता है तो आपको जानकारी दी जाएगी, लेकिन आप विश्वास रखिए कि इस पे सरकारी जॉब है आपका, ये प्रोफाइल्स जो हैं वो सरकारी है, इन पे इनका जो वर्कलोड है वो उतना ही रहेगा, तो इसमें कोई कमी नहीं आने वाली है। सारे अलाउंस आपको पहले जैसे ही मिलेंगे, तो आप बिल्कुल बेफिक्र रहिए और इन अफवाहों पे ध्यान मत दीजिए। आप अपनी तैयारी जो है वो जारी रखिए, अपना जो हार्डवर्क है वो करते रहिए। तो इन सब अफवाहों पे ना ध्यान देते हुए आपको अपनी कड़ी मेहनत जारी रखनी है और तभी आपको जो है सफलता हासिल होगी। चलिए आगे हम बढ़ेंगे और हम बात करेंगे सबसे पहले कि जो जॉब प्रोफाइल्स होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं। एक बार जल्दी से हम इस पे डिस्कस कर लेते हैं। सी एच एस एल जो 2020 का है वो किन-किन जॉब्स पे भर्ती ले रहा है। तो सबसे पहले आता है लोअर डिवीजन क्लर्क LDC या फिर जूनियर सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट। तो एलडीसी या जेएसए जिसे हम कहेंगे, तो ये आता है। और दूसरा आता है पोस्टल असिस्टेंट पीए या फिर सॉर्टिंग असिस्टेंट। तो ये एक जॉब प्रोफाइल जो है इन पे भी जो है भर्ती हो रही, रिक्रूटमेंट हो रही है। और तीसरा जो है वो है डेटा एंट्री ऑपरेटर डीईओ, और चौथा है data entry operator grade A. तो हम इन सब के बारे में बात करेंगे। सबसे पहले तो हम इनका जॉब प्रोफाइल देख लेते हैं कि करना क्या पड़ता है। मुझे उम्मीद है कि आपको ये पता होगा, फिर भी जिन्हें नहीं पता है उनके लिए भी मैं एक बार जल्दी से इसको समराइज़ कर देता हूँ। तो सबसे पहले पहले लोअर डिवीज़न क्लर्क या फिर एलडीसी की बात कर लें तो, या फिर जो जूनियर सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट होते हैं उनकी बात कर लें तो इनका काम होता है कि ये क्लेरिकल वर्क जो होते हैं उनसे डील करते हैं, जो काम का जो एक फ़्लो होता है ऑफिस में उनसे डील करते हैं, जो डाटा होते हैं, जो फाइल्स होते हैं या फिर जो भी डॉक्यूमेंट्स होते हैं ऑफिस में उनको एक सिस्टमेटिक मैनर में संभालने का काम जो है वो इनका होता है, ये उनको मेंटेन करके रखते हैं। तो अगर और कुछ बात करें इन पे तो इनका एक और काम जो होता है वो होता है रजिस्ट्रेशन ऑफ मेल्स, जो कंप्यूटर में होते हैं, इनको डाटा एंटर करना रहता है, जो भी डाटा इन्होंने कलेक्ट कर रखा होता है वो इनको कंप्यूटर में एंटर करना होता है, वहाँ पे जाके स्टोर करना होता है और इनको एक सिस्टमेटिक मैनर में, जैसा कि मैंने पहले ही बताया, इनको एफिशिएंटली, ताकि कभी भी जब डाटा खोजा जाए तो कोई बिना परेशानी के सारी डाटा जो है वो आपको आसानी से मिल जाए। तो इसके लिए ये इसको सिस्टमेटिक तरीके से सब कुछ कंप्यूटर में डालते हैं और उस हिसाब से इनका काम जो होता है वो होता है। ठीक है, तो इनमें भी प्रमोशन होता है। अगर प्रमोशन की बात कर ले तो अपर डिवीज़न क्लर्क या फिर डिवीज़न क्लर्क और सेक्शन ऑफिसर तक भी जो है प्रमोशन होता है। अगर आप अच्छा काम करिएगा तो आपको प्रमोशन मिलेगा और ये तो आपको पता ही है। आगे हम बढ़ेंगे, दूसरा जो आप देख सकते हैं वो है डेटा एंट्री ऑपरेटर। अगर डेटा एंट्री ऑपरेटर की हम बात करें जॉब प्रोफाइल की, तो इसमें अब इनका काम क्या-क्या होता है, तो इनका काम होता है कि ऑफिस के कंप्यूटर्स जो होते हैं उनको हैंडल करते हैं। ठीक है, इनका जो आप जैसा नाम आप देख सकते हैं डेटा एंट्री ऑपरेटर, तो इनका जो एक स्किल होना चाहिए कि ये कंप्यूटर के काम में हाजिर जवाबी इनका मतलब होना चाहिए, बढ़िया होना चाहिए इनका स्किल्स, क्योंकि इनको जो है वहाँ पे ऑफिस में कंप्यूटर्स को हैंडल करने पड़ते हैं। और जो इनका एक बहुत बड़ा रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है डीईओ पोस्ट का, वो होता है टाइपिंग का। तो आपकी टाइपिंग जो है वो बहुत अच्छी होनी चाहिए और टाइपिंग इसलिए बहुत लोग सीखते भी हैं और आपको सीखनी भी चाहिए अगर आप सी एच एस एल की तैयारी कर रहे हो तो टाइपिंग क्योंकि आपके लिए बहुत important हो जाता है। फिर आपको कुछ सॉफ्टवेयर्स से मतलब काम करना आना चाहिए कुछ सॉफ्टवेयर पे, जैसे एम एस एक्सेल हो गया, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल जो होता है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड हो गया, या फिर जो पावर पॉइंट होता है, इन सब की जानकारी आपको होनी चाहिए। इन सब का जो है काम आपको करना चाहिए। अगर इसमें हम प्रमोशन की बात करें तो जो कैंडिडेट्स होते हैं वो data entry operator grade B, grade C, grade F, या जो ग्रेड एफ होता है सिस्टम एनालिस्ट का, वो सब वहाँ तक आप प्रमोट हो सकते हैं। इसके लिए आपका वहाँ जो है डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम होगा और डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम में आपको प्रमोशन दिया जाएगा अगर आप अच्छा स्कोर करते हैं। जो बीच में आप सोच रहे होंगे कि हमने पोस्टल असिस्टेंट और सॉर्टिंग असिस्टेंट क्यों छोड़ दिया, तो मैं आपको बता दूं उसके बारे में भी हम बात करेंगे। इनका काम क्या होता है, तो इनका जैसा आप नाम देख सकते हैं पोस्टल असिस्टेंट, तो इनका जो है वो पोस्ट पोस्टल विभाग में इन मतलब रिलेटेड होता है इनका काम। जैसे डिस्पोजल ऑफ मेल्स हो गया, जो डेटा होता है मेल्स का उनको मेंटेन ये करते हैं और मेल्स पहुंचाने का जो है इनका काम होता है। फिर इनको इनके और भी जो काम होते हैं उसमें आता है कस्टमर सपोर्ट, जो हम उनके कस्टमर्स होते हैं उनसे बात करना, उनकी जो है परेशानियां जो हैं इन कस्टमर की क्वेरीज जो है उनको दूर करना और उन्हें एक अच्छा सा सॉल्यूशन देना, ताकि कोई परेशान मतलब आप मान लीजिए जैसे आप कॉल सेंटर में आप मोबाइल के ही एयरटेल सिम के जैसे या जियो के कॉल सेंटर में बात करते हैं तो वो आप से फ़ोन पे आपकी सारी परेशानियां दूर करते हैं। तो वैसे ही कुछ इनका काम है, ये जो कस्टमर्स हैं उनकी परेशानियां दूर करते हैं। आपको पता है कि किसी भी कंपनी के लिए, किसी भी ब्रांड के लिए कस्टमर कितना सबसे जो है कहते हैं कि जो कस्टमर होते हैं वो भगवान की तरह होते हैं, तो उनको कोई ना परेशानी आई ये सबसे बड़ा कर्तव्य होता है। और इसलिए ये जो पोस्ट है वो काफ़ी आप कह सकते हैं कि काफ़ी बड़ा पोस्ट है, काफ़ी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ के साथ ये पोस्ट आता है। अगर इसमें प्रमोशन की हम बात करें तो इसमें प्रमोशन जो है वो अगर आप पाँच साल का एक्सपीरियंस आपको हो जाता है तो आपको एक पोस्ट मास्टर ग्रेड वन का एग्जामिनेशन जो है वो देने को मिलता है, ठीक है। और उसके बाद जो है आपको प्रमोट किया जाता है, अगर जैसा स्कोर करते हैं उस हिसाब से सुपरवाइज़र जो एलएसजी होता है आप सुपरवाइज़र बन सकते हैं या फिर सीनियर सुपरवाइज़र तक भी और चीफ सुपरवाइज़र तक भी जो है वो प्रमोशन होता है। तो ये तो हो गई कुछ जॉब प्रोफाइल्स के बारे में हमने बात कर ली। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि सैलरी की बात करनी थी, हम कहाँ जॉब प्रोफाइल्स पे फंस गए। तो मैं आपको बता दूं कि मैंने सोचा एक बार जल्दी से समराइज़ कर दूं जिन्हें नहीं पता है उनके लिए। और अब हम जल्दी जल्दी जो है ये इस बारे में भी बात करेंगे कि जो सेवेंथ पे कमीशन है वो 2020 में क्या अपडेट्स आए हैं और आपको किस हिसाब से अब जो है वो सैलरी मिलेगी। तो आप वीडियो देखिए, और अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा हो, हम कोशिश करते हैं हमेशा कि आपको जो है वो हम सटीक जानकारी दे और आपको जो है आ, कुछ जैसे कहते हैं स्मार्ट वर्क पे हम भरोसा रखते हैं, तो आपको कम समय में ज़्यादा जानकारी दी जाए और इधर उधर की बात ना करके आपको जो है सीधा ऑन पॉइंट जानकारी दी जाए। तो अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ आप लाइक करें, हमारे चैनल को सपोर्ट करें और अपने दोस्तों में इसको शेयर करें ताकि उनको भी जो है ये जानकारी मिल पाए। आगे बढ़ेंगे हम, यहाँ पे हम बात कर रहे थे सेवेंथ पे कमीशन के बाद क्या क्या जो है वो अपडेट्स आए। तो हम आपको सारे जो जो पोस्ट जॉब प्रोफाइल्स हैं उनके आ, मतलब पोस्ट वाइज हम आपको बताएंगे कि किस पोस्ट पे आपको कितनी सैलरी मिलेगी, क्या अलाउंस मिलेंगे, जैसे आपको घर का खर्चा मिलेगा या नहीं, जो आपका सिक्योरिटी है उसका खर्चा मिलेगा, जो आपका घूमने फिरने का ट्रेवल अलाउंस है उसका खर्चा मिलेगा कि नहीं, वो सब बात करेंगे। और फिर अंत में आपका इन हैंड सैलरी कितना होगा, जो आपके हाथ में महीने के अंत में सैलरी आ पाएगा सब मिला जुला के, वो कितना होगा वो भी हम आपको बताएंगे। तो मैं आपको सबसे पहले ये बता दूं कि हमारा जो सी एच एस एल का ये सेवेंथ पे कमीशन है उसमें तीन सिटीज़ सिटीज़ को तीन हिसाब से डिवाइड किया गया है। पहला आता है एक्स, फिर आता है वाई और फिर आता है जेड। तो ये पॉपुलेशन के हिसाब से डिवाइड किया गया है और ये क्यों किया गया है ये भी मैं आपको बताऊंगा, लेकिन पहले देखते हैं हम जो किस का हिसाब से X Y Z divide किया गया है। तो एक्स उन सिटीज़ को दिया गया है टैग जिनमें पॉपुलेशन जो है वो पचास लाख से ज़्यादा है, जैसे मुंबई हो गया, जो आपका सूरत हो गया, तो इन सब सिटीज़ की बात करें तो पचास लाख से ज़्यादा पॉपुलेशन है। आगे हम अगर बढ़ेंगे, वाई वो है कि population with five to fifty lakhs, जो पाँच से पचास लाख के बीच में पॉपुलेशन है उसे वाई का टैग दिया गया है, और जेड जो है वो population less than five lakhs है, ठीक है। तो ये तो हो गया एक्स वाई जेड। और SSC ने इसको तीन भाग में हमारे जो आप कह सकते हैं किसी स्टेट है उनको बांटा है। तो अब हम बात करेंगे SSC CHSL salary in hand salary for LDC और जेएसए। सबसे पहले जो है वो पोस्ट आता है एलडीसी और जेएसए का, जो आपका लोअर डिवीज़न क्लर्क है और जूनियर सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट है, ठीक है। तो सबसे पहले क्राइटेरिया की अगर हम बात करें तो तीन क्राइटेरिया मैं आपको बारी बारी सब कुछ बताऊंगा। और city X, city Y, city Z आप देख सकते हैं, तीनों सिटी का मैंने दे रखा है कि कितनी कितनी सैलरी मिलेगी। तो बहुत जगह तो सेम ही होगा, जैसे पे स्केल आप देख सकते हैं तीनों में सेम ही है, लेकिन कहीं कहीं पे आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा, तो वो भी हम आपको यहाँ पे बताएंगे। और सबसे पहले आप अगर पे स्केल की बात करें तो City X में ये उन्नीस हज़ार नौ सौ है और ये तिरसठ हज़ार दो सौ, sixty three thousand two hundred तक ये जा सकता है। तो ये एक रेंज है। और एक्स वाई जेड तीनों सिटी में ये सेम है। ग्रेड पी के, ग्रेड पे की अगर हम बात कर लें तो ग्रेड पे देखो जनरली ये होता है कि आप जैसे जिस जो जैसे पोस्ट पे है उस हिसाब से आपको ग्रेड पे मिलता है। अगर आप हायर पोस्ट पे हैं तो आपको ज़्यादा ग्रेड पे मिलेगा, अगर आपको कम मिल रहा है ग्रेड पे इसका मतलब ये है कि आप लोअर पोस्ट पे हैं। तो ये पोस्ट के हिसाब से होता है। तो ये ग्रेड पे की अगर बात करें तो उन्नीस सौ, उन्नीस सौ, उन्नीस सौ मतलब नाइनटीन हंड्रेड जो है वो तीनों सिटीज़ में मिलेगा। बेसिक पे की बात करें तो ये आपका जो है वो भी आपको नाइनटीन थाउजेंड नाइन हंड्रेड मिलेगा और ये तीनों आपका सिटीज़ में जो है वो सेम है। तो मैंने आपको पहले ही बोला कि काफ़ी चीज़ें जो है वो तीनों सिटी में सेम ही है, बस कुछ चीज़ों में डिफरेंस है और मैं वो आपको आगे ही दिखाऊंगा। ये देखिए आप home rent allowance, home rent allowance H R A जो है वो इसका मैं आपको मतलब बता दूं, जैसे आप कहीं रहते हो तो आपको घर का किराया मिलता है, है ना। तो आप अगर महंगी सिटीज़ में रहते हो जहाँ पे जैसे मुंबई हो गया, वहाँ पे आप देख सकते हो खर्चे काफ़ी ज़्यादा हैं, तो ये काफ़ी आप कह सकते हैं जेन्यून बात है कि आपको वहाँ पे जो है वो होम रेंट अलाउंस ज़्यादा मिलना चाहिए। और अगर आप कहीं रहते हैं जहाँ पे जो है किराया सस्ता है तो वहाँ पे थोड़ी कमी आपको की जाती है। तो ये तो जायज़ सा लगता है और इसलिए मैं आपको दिखा दूँ कि जो एक्स City X जहाँ पे 50 लाख से ज़्यादा पॉपुलेशन है वहाँ पे 24 परसेंट मिलता है और चार four thousand seven hundred seventy six वो जो है वो आपको मिलेंगे होम रेंट अलाउंस के रूप में। सिटी वाई जो है उसमें 16 परसेंट मतलब three thousand one hundred eighty four मिलेगा और जो 8 परसेंट है वो सिटी जेड में मिलेगा one thousand five hundred ninety two. जो डियरेस्ट अलाउंस की बात करें, आगे हम बढ़ेंगे डीए, तो ये जो है वो आपको तीनों में three thousand three hundred eighty three मिलेगा। ट्रेवल अलाउंस जो है वो आपको, आप यहाँ देख सकते हैं फिर से सिटी के हिसाब से मिल रहा है। अगर आप बहुत महंगी जगह पे रहते हैं तो वहाँ पे थोड़ा खर्चा जो है घूमने फिरने का, इधर से उधर ट्रेवल करने का महंगा पड़ता है, इसलिए वहाँ पे थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड आपको City X में दिया जा रहा है और बाकी जगहों पे एटीन हंड्रेड दिया जा रहा है। तो स्टूडेंट्स आप अगर बात करें कि ये 2020 में क्या अपडेट आया है, तो मैं आपको बताऊँ कि यहाँ पे जो है ग्रेड पे में और जो ये आप देख सकते हैं कि होम रेंट अलाउंस अगर मैं बात करूँ यहाँ पे तो आप यहाँ पे ये देख सकते हैं कि होम रेंट अलाउंस जो है इसमें बदलाव देखने को मिला है। और अगर हम बात करें नीचे तो यहाँ जो आप D A current allowance dearest allowance है उसमें भी जो है वो अंतर देखने को मिला है। तो ये आपका जो है वो डियरेस्ट अलाउंस होता क्या है, तो वो लिविंग एडजस्टमेंट, मतलब जहाँ आप रहते हैं वहाँ पे थोड़ा आपको एडजस्ट करने में जो भी कुछ खर्चे आते हैं उसके लिए होता है, ठीक है। फिर ग्रॉस सैलरी की अगर बात करें अप्रॉक्स, तो वो आपका एक thirty one thousand six hundred fifty nine हो गया, मतलब जो आपका सैलरी पूरे महीने के बाद बनता है। ये आपका तीनों सिटी का दिया हुआ है, City X पहले, फिर सिटी वाई और फिर सिटी जेड, और उसके बाद फिर नीचे है डिडक्शंस, मतलब जो पैसे आपके कुछ काटे जाते हैं, ठीक है, जो लगभग कुछ पैसे आपके काटे जाते हैं, तो तीनों में पच्चीस सौ ही है, ये बराबर है। और फिर उसके बाद नीचे जो है इन हैंड सैलरी आपको हमने बताया है कि ये सब टोटल सैलरी में से कुछ पैसे जो कटते हैं वो काटने के बाद आपके हाथ में कितना सैलरी महीने के अंत में बचता है, तो वो आपका ये रहा approx in hand salary twenty nine thousand one hundred fifty nine city X के लिए, वाई जेड का आप यहाँ पे देख सकते हैं। आगे हम बढ़ेंगे, ये जो है वो आपका एलडीसी पोस्ट के लिए हो गया और मुझे उम्मीद है कि आपको ये जो है वो समझ में आया होगा। पहले हमने City X फिर सिटी वाई सिटी जेड की बात की। अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ लाइक करें, आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि जो कोई अपडेट हम आपके लिए लाएँ तो आपको कोई परेशानी ना हो। हमारे चैनल के साथ आप बने रहिए, आपको हम ऐसे ही जानकारी जो है समय के साथ देते रहेंगे और कोई परेशानी आपको हो तो कमेंट सेक्शन में हमें बताएं ताकि हम उन परेशानियों को दूर कर सकें। आगे हम बढ़ेंगे, वो अब हम बात करेंगे पीए और एसए, जो ये दो पोस्ट होते हैं, पोस्टल असिस्टेंट और सॉर्टिंग असिस्टेंट, उनके बारे में बात करेंगे, उनकी सैलरी क्या है। तो पे स्केल आप देख सकते हैं कि एक्स वाई जेड के हिसाब से आपको दिया गया है, तीनों सेम है, twenty five thousand five hundred से लेके eighty one thousand one hundred तक। ग्रेड पे ट्वेंटी फोर हंड्रेड का है। देखिए अभी जो मैंने बोला था कि हायर पोस्ट होती हैं उनमें ग्रेड पे ज़्यादा होता है, आप देख सकते हैं यहाँ पे ट्वेंटी फोर हंड्रेड है। बेसिक पे twenty five thousand five hundred सब में। एच आर ए जो है वो सिटी के हिसाब से आप तीनों का दिया हुआ है, एक्स वाई जेड तीनों में अलग अलग है। फिर डी आर एस अलाउंस की बात करें तो वो सेम है, four thousand three hundred thirty five. Travel allowance जो है वो थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड वही City X का, और वाई जेड का एटीन हंड्रेड एटीन हंड्रेड। तो ये सब हम आपको बता चुके हैं कि पहले भी कि ट्रेवल अलाउंस में क्यों सिटी के हिसाब से डिफरेंस होता है या फिर होम रेंट अलाउंस में क्यों होता है, तो उम्मीद है कि आपको इसमें परेशान नहीं हो रही होगी। ग्रॉस सैलरी आप देख सकते हैं कि आपके कितने पैसे बनेंगे महीने के बाद, और फिर डिडक्शन अगर उसमें से तीन हज़ार रुपये घटा दिए जाएँ तो फिर आपका इन हैंड सैलरी जो है वो कितना आएगा, वो आपको सबसे नीचे दिया हुआ है। तो thirty six thousand five hundred fifty five जो है वो City X में, सिटी वाई में thirty two thousand seven hundred fifteen और सिटी जेड में thirty thousand six hundred seventy five, मतलब तीस हज़ार छः सौ पचहत्तर रुपये आपके बनेंगे। आगे हम बढ़ेंगे, अगला पोस्ट जो है वो है D O, data entry operator का। तो इनका काम भी आपको मैंने बता दिया है और एक्स वाई जेड के हिसाब से सैलरी भी मैं बता देता हूँ। तो पे स्केल तो वही पच्चीस हज़ार पाँच सौ से लेके इक्यासी हज़ार एक सौ, that is twenty five thousand five hundred to eighty one thousand one hundred होगा। ग्रेड पे फिर आपका चौबीस सौ मिल रहा है, ठीक है, तीनों सिटी में बराबर है। बेसिक पे भी twenty five thousand five hundred है, ये भी बराबर है तीनों सिटी में। होम रेंट अलाउंस फिर अंतर तो होगा ही, ये मैंने आपको बताया है कारण भी, तो देख लीजिए आप, पहले का six thousand one hundred twenty है, फिर सिटी वाई में फोर थाउजेंड एटी है और जो सिटी जेड है वहाँ पे टू थाउजेंड फोर्टी है, तो लगभग आधा हो गया आप देख सकते हैं। तो ये डिफरेंस होता है, ये काफ़ी कुछ सिटीज़ काफ़ी महंगे हैं इन मामलों में, तो इसलिए वहाँ पे होम रेंट अलाउंस ज़्यादा होता है। फिर डियरेस्ट अलाउंस आप देख सकते हैं तीनों का बराबर, ट्रेवल अलाउंस जो है वो भी जो है वो सिटी के हिसाब से मिला हुआ है। ग्रॉस सैलरी जो सबसे important है कि ग्रॉस सैलरी और इन हैंड सैलरी, तो इन हैंड सैलरी आपको जो है वो डिडक्शन जो पैसे कुछ कटेंगे उन घटाने के बाद thirty six thousand five hundred fifty five मिलता है City X में, thirty two thousand seven hundred fifteen Y में और thirty thousand six hundred seventy five Z में मिलता है। तो ये तो हो गई आपकी अलाउंस की बात और जो आपकी सैलरी है वो आपकी बात हो गई। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। मैंने तीनों पोस्ट जो भी जिस जिस पोस्ट पे रिक्रूटमेंट हो रही है उन सबका आपको सैलरी बताया, जॉब प्रोफाइल्स जो है वो आपको बताएँ और आपको ये भी बताया कि जो अलाउंस हैं उन पे क्या कोरोना का कोई असर पड़ेगा या नहीं, तो इस बारे में भी हमने आपको बताया। तो उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा और वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक करें, कमेंट में हमें बताएं कैसा लगा वीडियो, और कोई आपका क्वेश्चन हो तो आप हमसे पूछें कमेंट सेक्शन में, हम उस बारे में आगे वीडियो बनाएंगे, उस पर चर्चा करेंगे। क्योंकि हम ज़्यादातर वीडियो कमेंट सेक्शन से उठा के ही बनाते हैं, जो आपके डाउट्स होते हैं उनसे रिलेटेड वीडियो ही हम बनाते हैं, इसलिए कमेंट सेक्शन में अपने डाउट्स, अपने जो परेशानियां हैं, क्वेश्चंस पूछना बिल्कुल ना भूलें। वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, फेसबुक, इंस्टा, व्हाट्सएप, कहीं भी जो भी आप सोशल मीडिया चलाते हैं वहाँ पे अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और उन्हें भी इस बारे में बताएं। तो उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। हम आपके लिए ऐसे ही नई नई वीडियोज़ लाते रहेंगे, लेकिन उसके लिए आपको सब्सक्राइब करना होगा हमारे चैनल को। नीचे सब्सक्राइब का लाल कलर का बटन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब करें और बगल में घंटी का निशान होगा, उस घंटी को दबाएँ ताकि जब भी हम कोई नई वीडियो लेके आएँ आपके मोबाइल की घंटी बज जाए और बिना किसी परेशानी के आप वीडियो को देख पाएँ। तो इसी के साथ हम आपसे लेना चाहेंगे विदा। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। ऐसी ही जानकारियाँ हम आप तक लाते रहेंगे, आप हमारे साथ बने रहिए। तब तक के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में। Take care, stay home, stay safe, good bye.